नमस्कार दोस्तों, YouTube के एस्ट्रोलाइव चैनल में फिर से पधारने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं Dr Anurag Tiwari आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे ग्रह की जिसमें उसके अतिरिक्त जो बचे हुए आठ ग्रह हैं उन सभी के गुण समाविष्ट हैं। ऐसा ये ग्रह विशेष ग्रह जिसके बिना सृष्टि की कल्पना नहीं की जा सकती और जिसके बिना हम लग्जरीज़ की, कंफर्ट की भी कल्पना नहीं कर सकते। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम शुक्र की बात करेंगे और शुक्र के बारे में आपको कुछ जानकारी देंगे। साथ ही शुक्र की गुरु के साथ युति जो कि अति विशिष्ट होती है उसकी बात करेंगे और बारहवें भाव में शुक्र क्यों विशिष्ट फल देते हैं, क्या उसके पीछे लॉजिक है, उसकी बात करेंगे। साथ ही गुरु शुक्र की युति जिन विशेष लोगों की कुंडलियों में थी उसकी भी चर्चा हम करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि हम मैंने अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में कहा था कि शुक्र जो है वो सभी शेष ग्रहों के गुणों को अपने में समेटे हुए हैं। तो आइए मैं इस बात बात को प्रूफ करने के लिए कुछ बातें बताता हूँ आपको। जैसा कि गुरु को हम मानते हैं कि वो ज्ञान देने वाला और ज्ञान के विषय में सबसे प्रमुख ग्रह है। साथ ही गुरु को हम प्रॉस्पेरिटी के लिए भी सबसे प्रमुख ग्रह, आर्थिक उन्नति के लिए सबसे प्रमुख ग्रह मानते हैं। तो दोस्तों, गुरु के ये जो गुण है वो शुक्र में भी समाहित है पूरी तरह से, और सिर्फ गुरु ही नहीं शुक्र भी आपको ज्ञान और प्रॉस्पेरिटी देने में पूरी तरह से सक्षम ग्रह है। तो गुरु के इस गुण को शुक्र ने लिया। चंद्रमा में जो गुण होते हैं, एक तरह के भावुकता वाले गुण, काव्यात्मकता वाले गुण, उसमें भी शुक्र कहीं पीछे नहीं है। जिनके शुक्र अच्छा होता है उनमें ये गुण पाए जाते हैं। मंगल में एक एनर्जी होती है, तो वो एनर्जी भी शुक्र में भी होती है। मुख्य रूप से संतान प्राप्ति के लिए जो दो पार्ट्स की ज़रूरत होती है उसमें से एक मंगल प्रदान करता है महिलाओं को और शुक्र प्रदान करता है पुरुषों को, और इनके संयोग से संतान की का जन्म होता है। तो जो एनर्जी है, जो पावर है, जो उत्साह है, जो उमंग है, वो सब कुछ जिस तरह से मंगल प्रदान करते हैं उसी तरह से शुक्र प्रदान करते हैं। तो ये गुण उन्होंने मंगल का लिया हुआ है। बुध में एक जो चंचलता, चपलता, स्मार्टनेस होती है, वो शुक्र में भी निश्चित रूप से पाई जाती है। एक आकर्षण शुक्र में भी पाया जाता है जो बुध में होता है।
इसके अलावा शनि में जो एक ग्रेस होता है, एक ठहराव होता है, वो भी शुक्र में पाया जाता है दोस्तों, निश्चित रूप से। शुक्र से प्रभावित व्यक्तियों में भी एक ठहराव होता है। जब हम आ, केस केसेस के बारे में बताएंगे तो आप समझ जाएंगे जिन लोगों की हम चर्चा करेंगे। इसके बाद दोस्तों राहु और केतु जिस तरह से अचानक लाभ प्रदान करने में सक्षम है, शुक्र भी उसी तरह से लाभ प्रदान करने में सक्षम है। तो दोस्तों आपने देखा कि लगभग सभी ग्रह जिन गुणों को अपने में आत्मसात करते हैं और जो पॉजिटिव ट्रेट्स हैं, उनके धनात्मक गुण हैं, वो सभी धनात्मक गुण शुक्र के पास भी हैं। इसलिए ये ग्रह जो है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही स्पेशल है और निश्चित रूप से आपको बहुत कुछ देने में ये ग्रह सक्षम है, ऐसा मेरा मानना है। रात के समय जब आप आकाश में अगर देखें तो कोहिनूर हीरे की तरह जो चमकता हुआ ग्रह आपको दिखाई देगा वो शुक्र है और अलग से उसकी आभा आपको दिखाई देती है, अलग तरह की एक छटा आपको दिखाई देती है, अलग आकर्षण उसमें है। निश्चित रूप से ये आकर्षण शुक्र से प्रभावित व्यक्तियों में भी पाया जाता है। और गुरु और शुक्र की जो युति होती है दोस्तों, आ, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। पहले बारहवें शुक्र की बात करते हैं। बारहवें भाव में शुक्र अगर बैठ जाए तो कहा जाता है कि फिर अन्य किसी ग्रह के सपोर्ट की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आ, अपने आप में ही अगर शुक्र अच्छा बैठ जाए, किसी शुभ ग्रह के साथ बैठ जाए या किसी शुभ ग्रह की दृष्टि के साथ बैठ जाए, तो सब कुछ देने में संभव होता है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि बारहवां भाव जैसा कि हम जानते हैं कंफर्ट का भाव है, लग्जरीज का भाव है, भोग का स्थान है, शैया का स्थान है। तो जब शुक्र वहाँ पर बहुत ही स्ट्रांग होकर बैठेंगे तो निश्चित रूप से भोग और शैया का सुख आपके जीवन में वो बढ़ा देंगे। और ये दोनों चीज़ें तभी प्राप्त होती हैं जब आपके जीवन में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी दोनों हो। शैया सुख आपको नहीं मिलेगा, अच्छी नींद नहीं मिलेगी यदि आपके जीवन में संघर्ष है। तो अगर शुक्र वहाँ बैठ के आपको रात में अच्छी नींद दिलाते हैं तो निश्चित रूप से आ, आपके जीवन में शांति होना आवश्यक है। उसी प्रकार भोग का जो स्थान है वहाँ पर बारहवें भाव में जब शुक्र है तो भोग विलास बढ़ाते हैं और भोग विलास तभी आपको प्राप्त होगा जब आपके पास धन होगा। तो निश्चित रूप से पीस एंड प्रॉस्पेरिटी इन दोनों को गुरु बारहवें भाव में बैठ के इंश्योर कर देते हैं और इसीलिए बारहवें भाव का शुक्र बहुत ही अच्छा माना जाता है।
बारहवीं राशि में भी जो आ, काल पुरुष की कुंडली देखेंगे तो उसमें बारहवें भाव में मीन राशि पड़ती है और इसीलिए मीन राशि में ही शुक्र उच्चस्थ भी होते हैं। इसलिए बारहवें भाव के साथ शुक्र का विशेष कनेक्शन है और गुरु की राशि होती बारहवीं राशि और वहाँ पर गुरु की राशि में शुक्र बहुत ही संतुलित और अपने सकारात्मक गुणों को पूर्ण रूप से प्रदान करने में सक्षम होते हैं। इसीलिए मीन राशि में शुक्र उच्च के होते हैं दोस्तों और इसीलिए बारहवें भाव में शुक्र बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि वहाँ पर बैठ करके वो भोग विलास और शैया सुख, शारीरिक सुख भी जिसमें सम्मिलित हो जाता है सेक्सुअल प्लेजर भी सम्मिलित हो जाता है, यानी कि आपका पारिवारिक सुख, हर तरह से शुक्र वहाँ पर बैठ के आपको सब कुछ देने में आ, वो सक्षम हो जाते हैं। इसलिए बारहवां शुक्र बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही अच्छी प्लेसमेंट मानी जाती है कुंडली में। अब दोस्तों आइए गुरु और शुक्र की खास युति के बारे में बात करते हैं, जिसको आध्यात्मिक भी कहा जाता है, भौतिक भी कहा जाता है। अगर गुरु और शुक्र की युति आपकी कुंडली में है तो निश्चित रूप से ये भोग और योग दोनों का एक कॉम्बिनेशन है। इसके कारण अगर ये अच्छी युति बैठी हुई है तो आपको भोग विलास की भी प्राप्ति होगी और जीवन में आध्यात्मिक उन्नति, आध्यात्मिक छटा, आध्यात्मिक प्रकाश की भी प्राप्ति आपको ये युति कराएगी। दोस्तों, गुरु और शुक्र की युति में गुरु जैसा कि हम जानते हैं कि आध्यात्मिक ग्रह हैं, गुरु सेल्फलेस लव को रिप्रेजेंट करते हैं। अपने बारे में गुरु ज़्यादा नहीं सोचते। जैसा कि कहा जाता है कि गुरु अब जहाँ बैठते हैं उसको नुकसान होता है, जहाँ देखते हैं उसको फ़ायदा होता है। इसका क्या मतलब है? अगर समझना चाहें तो एक ऐसा व्यक्ति जो अपने बारे में कम सोचता है, जहाँ बैठते हैं यानी अपने घर में जहाँ भी बैठते हैं उस जगह के बारे में कम सोचता है, लेकिन जहाँ देखता है, जिस विषय में उसकी दृष्टि है, उसको अच्छा करना चाहता है। तो एक तरह से पूरी तरह से सेल्फलेस जो लाभ देना, दूसरों को लाभ पहुंचाना, उस तरह का गुरु का नेचर है। गुरु दूसरों को लाभ पहुँचाने में विश्वास करते हैं। मुख्य रूप से उनका बेसिक नेचर, मूल गुण यही है दोस्तों। इसके अलग शुक्र जो है दोस्तों, वो सेल्फलेस लव को में विश्वास नहीं करते। कहीं ना कहीं अपने स्वार्थ की पूर्ति भी होना आवश्यक है। कुछ ना कुछ उन्हें प्राप्त होना चाहिए, क्योंकि शुक्र दानवों के गुरु हैं और देव जो गुरु, देव गुरु बृहस्पति हैं। तो निश्चित रूप से दानव का जो गुण है वो कहीं ना कहीं शुक्र में भी परिलक्षित होता है और स्वार्थ पूर्ति एक तरह से शुक्र में स्वार्थ पूर्ति के गुण का समावेश हो जाता है। तामसिक प्रवृत्ति होती है शुक्र की, जबकि राजसिक और सात्विक प्रकृति होती है दोस्तों गुरु की। तो इस वजह से दोनों की प्रकृति अलग है। अब जब ये दोनों ग्रह एक साथ बैठते हैं दोस्तों, तो निश्चित रूप से गुरु अगर मजबूत स्थिति में है तो वो शुक्र को कंट्रोल करते हैं, शुक्र के नकारात्मक गुणों को सुधारते हैं। जबकि शुक्र अगर मजबूत है या अगर ऋणात्मक प्रभाव पड़ गया किसी अन्य ग्रह का, राहु वगैरह का, तो ये युति फिर ऋणात्मक हो जाती है। इसीलिए अगर आप YouTube पे अलग अलग वीडियोस देखेंगे तो बहुत से ज्योतिषियों ने अपने अनुभव के आधार पे किसी ने इसको बहुत अच्छा भी कहा है और किसी ने बहुत ख़राब भी बताया। दोस्तों बेसिकली इसके पीछे लॉजिक यही है कि शुक्र और गुरु में से इस युति में जो भी ग्रह डोमिनेट करता है उस तरह का ये फल देता है। अगर गुरु डोमिनेट करते हैं, गुरु और शुक्र की युति में, और साथ ही शुक्र अच्छी स्थिति में है, अर्थात जैसे मान लीजिए वृषभ राशि में या मिथुन राशि में ये युति है या कर्क राशि में भी ये युति है, तो निश्चित रूप से कर्क राशि में बृहस्पति उच्च के हो जाएंगे, वृषभ में शुक्र उच्च के स्वग्रही हो जाएंगे, लेकिन फिर भी वो अच्छी स्थिति में रहेंगे। तो ऐसी परिस्थितियों में ये बहुत ही ज्ञान प्रदान करने वाला योग हो जाता है दोस्तों। अगर ये युति आपकी कुंडली में है तो निश्चित रूप से आप अपने विषय के प्रवीण होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। ज्ञान की आप में कोई कमी नहीं होगी। शिक्षा अगर सभी ग्रहों का संयोग ठीक से नहीं बैठ रहा है और शिक्षा आपकी ठीक से पूर्ण नहीं भी हो पाई तो भी ज्ञान के मामले में लोगों के बीच में आप ख्यात होंगे, आप विख्यात होंगे। ये ये युति इंश्योर करती है। इसके विपरीत अगर बाकी चीज़ें भी अच्छी हैं तो आप शिक्षा जरूर पूर्ण करेंगे, उच्च शिक्षा प्राप्त करेंगे, ये ये युति इंश्योर करती है। धन को भी ये युति अगर अच्छे अच्छे प्रभाव में है तो धन को भी ये युति इंश्योर करती है, क्योंकि जैसा मैंने बताया गुरु हो या शुक्र हो, दोनों ही प्रॉस्पेरिटी देने वाले ग्रह हैं। तो प्रॉस्पेरिटी आपके पास अच्छी रहेगी अगर ये योग अच्छा है। संतान अच्छी होंगी आपके, पत्नी आपकी अच्छी होंगी, क्योंकि शुक्र जब अच्छा होगा गुरु के साथ, गुरु के प्रभाव में होगा, तो अच्छी सुविचार और सुंदर पत्नी की प्राप्ति ये युति कराएगी, ये निश्चित है। तो एक तरह से सभी अच्छे गुणों को, सभी अच्छी चीज़ों को प्राप्त कराने में ये युति सक्षम हो जाती है अगर ये अच्छे प्रभाव में हो। इसके विपरीत अगर ये बुरे प्रभाव में ये युति होती है दोस्तों, तो ऐसे में शिक्षा पे प्रभाव आ जाता है, शिक्षा अधूरी रह जाती है, संतान पर प्रभाव आ जाता है, संतान या तो होती नहीं है या फिर संतान कष्ट देती है, पत्नी अगर क्रूर ग्रहों के साथ ये युति हो तो पत्नी कर्कशा होती है या पत्नी से सुख की प्राप्ति नहीं होती है। तो दोस्तों बेसिकली बात यह है कि ये युति किस तरह से किस प्रभाव में है, लेकिन निश्चित रूप से एक बात तो निश्चित है कि ये युति विशिष्ट है और आध्यात्म के जगत में अगर ये युति शुभ प्रभाव में है तो आपको निश्चित रूप से एक ऊंचाई प्रदान करेगी। ज्ञान के क्षेत्र में ये युति निश्चित रूप से एक बड़ी ऊंचाई प्रदान करेगी और नाम के क्षेत्र में भी, क्योंकि शुक्र नाम भी देने वाले ग्रह हैं, ये युति आपका अच्छा नाम समाज और दुनिया के सामने लेके आएगी। अब इसको समझाने के लिए मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको देना चाहता हूँ। आप देखिए कि किनके किनके कुंडली में ये युति है। और सबसे पहले मैं कोट करना चाहूँगा फिल्म अभिनेता दिलीप कुमार की कुंडली में दोस्तों ये युति है और ये युति नवम भाव में उनकी कुंडली में है। हेनरी फोर्ड का आपने नाम सुना होगा, कार से, कारों के व्यवसाय से उनका सीधा संबंध रहा है और बहुत ही कारों को हमारे बीच में, हमारे जीवन में लाने में उनका काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। हेनरी फोर्ड की कुंडली में ये योग था। जॉन एफ कैनेडी की कुंडली में ये योग था। अब देखिए, जो भी नाम मैं ले रहा हूँ सभी के व्यक्तित्व में एक विशेष आकर्षण शक्ति आप महसूस करेंगे। राजीव गांधी जी की कुंडली में अन्य ग्रहों के साथ लग्न में ये योग था। आध्यात्म की दृष्टि से अगर देखें तो संत नामदेव की कुंडली में ये योग था। पाप प्रभाव में अगर हम देखें तो चंगेज खान की कुंडली में ये योग था दोस्तों, पाप प्रभाव में ये योग था। तो इस तरह से आ, अगर हम देखें तो बहुत ही विशिष्ट लोगों की कुंडलियों में ये योग पाया जाता है और ये योग अगर अच्छे से बैठा हुआ है तो आपकी कुंडली को विशिष्ट बनाने में सक्षम है। शुक्र अगर अच्छा है तो आपकी कुंडली को विशिष्ट बनाने में सक्षम है। गुरु अगर अच्छे हैं तो निश्चित रूप से आपकी कुंडली को विशिष्ट बनाने में वो सक्षम है। दोस्तों, इसके अलावा भी शुक्र के बहुत सारे ट्रेड्स हैं जिनके बारे में आगे वीडियो में डालूंगा, जिसमें हम चर्चा करेंगे सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल युति मंगल और शुक्र की युति के बारे में, और साथ ही बुध शुक्र की युति और शनि शुक्र की युति, इन तीन युतियों के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। अंत में मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि शुक्र ग्रह अपने आप में बहुत ही विशिष्ट ग्रह है और जो भी लोग ज्योतिष से जुड़े हुए हैं या ज्योतिष से जो नहीं भी जुड़े हुए हैं, वो आप अपनी पत्रिका में इसको लगा के देखें और आप बताएं कि ये कहाँ पर युति है और किसके साथ शुक्र की युति। अगर किसी भी ग्रह के साथ शुक्र की युति है तो निश्चित रूप से उसके विशेष प्रभाव आपकी कुंडली में आएंगे। और कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए कि आपकी कुंडली में आपकी लग्न कौन सी है और किस भाव में आपके किस ग्रह के साथ शुक्र की युति है। तो हम ज़रूर जवाब देने का प्रयास करेंगे कि उस युति का क्या तात्पर्य है। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। खूब खुश रहिए और शुक्र को पुष्ट कीजिए, जो कि आकर्षण शक्ति पैदा करेगा और जिससे लोग आपके प्रति आकर्षित होंगे और आपका सम्मान मान करेंगे। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।